नमस्कार दोस्तों, मैं प्रीति मेरे किचन में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज हम बनाएंगे mirch ki recipe. हमारे यहाँ कभी-कभी ढेर सारी हरी मिर्च आ जाती हैं और वो रखी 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 सूख जाती हैं, लाल हो जाती हैं। हमें समझ में नहीं आता कि उनका क्या करें और कभी-कभी तो वो फेंक भी देते हैं हम। लेकिन आज हम इन सूखी और बासी मिर्चियों से बहुत मज़ेदार रेसिपी बनाएंगे, एकदम चटाकेदार, और इसको हम 20-25 दिन स्टोर करके भी फ्रिज में रख सकते हैं। और इसमें मैंने एक बहुत सीक्रेट मसाला यूज़ किया है जिससे ये बहुत चटाकेदार और मज़ेदार बनेगी रेसिपी। तो चलिए इसको देखते हैं हम कैसे बनाते हैं। ये मैंने ली हैं कुछ मिर्चियाँ जो सूख गई हैं और लाल पड़ गई हैं। तो आपको जितनी मिर्ची यूज़ करनी हो आप उस हिसाब से मिर्चियाँ ले लीजिए। तो ये मैंने ये इतनी मिर्ची ली है, ये लाल हो गई हैं, थोड़ी कड़क भी हैं और बहुत सूख भी गई हैं। कम से कम आठ दस दिन की ये मिर्चियाँ हैं। इसके लिए हम पहले एक सीक्रेट मसाला बनाते हैं। मैंने आठ दस ली हैं इसमें लहसुन की कलियाँ, थोड़ी सी डालेंगे हम इसमें मीठी नीम यानी करी पत्ता, और थोड़े से ही हम डालेंगे इसमें कस्तूरी मेथी। डेढ़ इंच लिया है मैंने इसमें अदरक, उसको भी थोड़ा कट कर लिया था। आधा चम्मच डाली है इसमें खड़ी सौंफ, आधा चम्मच ही हम डा-, डालेंगे इसमें जीरे, और दो छोटी चम्मच ही हम इसमें पानी ऐड करेंगे और इसको मिक्सी में पीस लेंगे। तो हमें इसका फाइन पेस्ट नहीं बनाना है, मिक्सी चलाई फिर बंद कर दी फिर चलाई, तो उस तरह से हमें दरदरा पेस्ट बनाना है। और दरदरा पेस्ट से क्या होगा, थोड़ा हमारे रेसिपी जब हम बनाएंगे तो वो बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। तो ये हमारा मिक्सचर बनकर तैयार है। अब इन मिर्ची को हम कर लेते हैं कट। तो हमें बीस में बीस से थोड़ा सा कट लगाना है, हमें सेंगी मिर्ची नहीं डालनी क्योंकि वो तेल में जाते ही फटती हैं। तो हम इस तरह से अपनी सारी मिर्चियों में बीच में थोड़ा-थोड़ा कट लगा लेते हैं। और ये डंठल जो सूख गए हैं इनको हम अच्छी तरह से निकाल लेते हैं। तो आप चाहे कैंची से कट कर लीजिए चाहे हाथ से। तो मैंने ये सारे डंठल निकाल लिए हैं। अब ये लिया है हमने कढ़ाई में थोड़ा सा तेल और गैस का फ्लेम, फ्लेम रखा है हमने बिल्कुल मीडियम। तो इन्हें हमें सिर्फ आधा मिनट के लिए ही थोड़ा तलना है ताकि ये मुलायम हो जाए। इनको कड़क नहीं करना है या हमें इनका कलर चेंज नहीं करना है। तो आधा मिनट के लिए ही मैंने इसे लो फ्लेम पर और इसको तल लिया है। और इसको अब हम निकाल लेते हैं एक अलग प्लेट में। अब कढ़ाई में मैंने पूरा जो तेल था वो थोड़ा सा निकाल लिया है और कम से कम छोटी तीन चम्मच तेल इसमें छोड़ दिया है। अब इसमें मैंने डाल दी है राई आधा चम्मच और इसमें मैंने आधी प्याज डाली है। अगर आपको बिना प्याज की बनानी है तो आप प्याज मत डालिए, राई डालिए और उसके बाद अपना जो हमने पेस्ट बनाया था वो डाल दीजिए। तो अब हम इसको ब्राउन कर लेंगे प्याज को। ये प्याज हो गई हमारी गोल्डन ब्राउन और इसमें हम अपना ये पेस्ट डाल देते हैं। तो हम यहाँ पूरा पेस्ट यूज़ करेंगे।
और इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे। तो वह मैंने मिक्सी का जार को थोड़े पानी डाल के और उसमें बिल्कुल आधा कप से भी कम पानी डाल दिया है और इसको हम अच्छी तरह से सिकने देते हैं ताकि ये पूरा पानी सोख ले और सारे मसाले अच्छी तरह से सिक जाएं और गल जाएं। तो ये आधा मिनट भी नहीं लगा और हमारे मसाले अच्छी तरह से सिक गए हैं। ये देखिए पूरा पानी इसने सोख लिया है। अब इसमें डालेंगे हम अपने मसाले। तो मसाले में मैंने सबसे पहले डाला है अमचूर पाउडर। आप चाहें तो यहाँ नींबू का रस एक चम्मच यूज़ कर लीजिए। ये डाल दिया है काला नमक, ये डाल दिया है सफ़ेद नमक, ये डाल दिया है धना पाउडर, एक चम्मच धना पाउडर लिया है मैंने यहाँ। थोड़ी सी डाल देंगे हम हल्दी। और इसमें मैंने कलर के लिए ही लाल मिर्च का यूज़ किया है, कस्तूरी लाल मिर्च। अगर आप नहीं डालना चाहते तो मत डालिए, ये ऑप्शनल है। इससे हमारी सब्ज़ी का कलर बहुत अच्छा आ जाएगा, इसलिए मैंने इसमें कश्मीरी लाल मिर्च डाली है। इन सारे मसालों को अच्छी तरह से हम सेक लेते हैं और इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। तो मैंने एक कप पानी यूज़ किया है जिससे सारे मसाले अच्छी तरह से गल जाएं। और आधा मिनट ही हम इसको उबालेंगे और इसमें हम ऐड कर देते हैं मिर्चियाँ। इनको भी हम अच्छी तरह से पकने देंगे। तो थोड़ा सा पानी और ऐड कर सकते हैं हम इसमें ताकि हमारी मिर्चियाँ अच्छी तरह से गल जाएं। ये डाल दिया है अब मैंने इसमें हींग। हींग से बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। और ये कोई सा भी आप मसाला ऐड कर सकते हैं, जैसे पाव भाजी मसाला, चना मसाला, छोला मसाला। इससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आएगा हमारी इस रेसिपी में। ये mirch ki sabji है, इसको आप चटनी की तरह यूज़ कीजिए थोड़ा थोड़ा, बहुत अच्छी लगती है, बहुत मज़ा आ जाता है खाने के साथ। दो रोटियां आप ज़्यादा खाएंगे। और इसको हम आधा मिनट के लिए ढक देते हैं। इसका पानी हमें पूरी तरह से नहीं सुखाना। तो ये देखिए हमारी फटाफट से ये मिर्ची की बास मतलब रखी हुई मिर्चियों की रेसिपी बनकर तैयार है। आप ये रेसिपी कब रेसिपी कब बना रहे हैं मुझे कमेंट्स कीजिए, मेरे चैनल को subscribe कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे अगर नए सब्सक्राइबर हैं तो वीडियो को subscribe करना मेरे चैनल को ना भूलें। ये देखिए बनकर सब्ज़ी तैयार है और आप इसको टेस्ट कीजिए, इसको बनाइए, देखिए बहुत बढ़िया बनी है। तो आप इसको एंजॉय कीजिए, बनाइए और देखने के लिए thank you.